Hello and welcome back. दोस्तों, ये दुनिया हमेशा अपना मतलब देखती है, लेकिन इनमें कुछ ऐसे लोग होते हैं जो अपनी लाइफ में प्रॉब्लम्स होने के बावजूद अपने से पहले हमेशा दूसरों के बारे में सोचते हैं। आइए जानते हैं ऐसी एक महान सोच रखने वाले हमारे अगले खिलाड़ी की कहानी।
जो बच्चे अभी तक खेल नहीं पा रहे फाइनेंशियली प्रॉब्लम होने की वजह से, तो मैं उनको इंटरनली मैं मतलब बाहर से उनको कहीं पैसा भेजता हूँ उनके खेलने के लिए, उनको जाने आने के लिए खर्चा, वहाँ पे फूड के लिए खर्चा लगता है, तो वो चीज़ भी मैं उनको प्रोवाइड करता हूँ। अकेला तो नहीं खेल सकता हूँ, 11 लोगों को खेलना है तो उनको कुछ प्रोवाइड करके मैं भी वो चीज़ें, जैसे खेलने के लिए cricket की बैट हो, बॉल हो, या इवन कहीं ग्राउंड पे जाना है वहाँ पे चार्ज पे करना पड़ता है तो वहाँ के चार्ज पे कर देते हैं।
मैं आंखों से ही देखता था कि कुछ के स्टूडेंट, कॉलेज स्टूडेंट आगे डिग्री करना है, घर से सपोर्ट नहीं है, वो इधर से उधर से ला के देता, गल्लों में से पैसे उठा के लेके, मुझे मेरे नज़र में पूरा था। मगर मैं बोल रहा कि है वो चल रहे तो वो बच्चे आज उसको वही इसको साथ देते हैं।
खुद का कभी नहीं देखेंगे, बाकी सबके बारे में पहले सोचेंगे।
7 ईयर का था तब से मैं एक्चुअली cricket खेलता हूँ। और एक मैं छोटे स्मॉल विलेज से मैं एक बिलोंग करता हूँ। वहाँ पे एक्चुअली कुछ ज़्यादा कुछ फैसिलिटी नहीं है वहाँ पे, जैसे कि कोई सीज़न बॉल की भी कोई फैसिलिटी नहीं है वहाँ पे। तो हम cricket टेनिस बॉल से ही cricket हम आगे तक यहाँ तक बढ़े हैं समझो। गाँव में कैसे खेलने के लिए फैमिली सपोर्ट नहीं था, because सब फैमिली को ऐसा लगता था कि कुछ काम करके उसके लिए टाइम देना चाहिए।
cricket का ज़्यादा शौक था, बिजनेस में कम था। हम लोग रोकते थे, हेल्प के लिए आदमी नहीं था, इसलिए मैं भी उनको सपोर्ट नहीं कर पाता था साथ में रहने की वजह से।
तो एक टाइम ऐसा था कि एक पैशन था, उस वजह से हम उनको इग्नोर करके हम आगे खेलने के लिए और कहीं निकल जाते। बहुत टाइम ऐसा होता था कि जहाँ हमारे पास पैसे भी नहीं थे, हम इसके उसके पास से पैसे लेके खेलने के लिए जाते थे। वहाँ की फीसेज हो गई, वो वहाँ पे एंट्री फीस भरने के लिए या वहाँ पे कुछ फूड खाने के लिए पैसा नहीं रहता था। बहुत टाइम ऐसा हुआ कि वड़ा पाव पे हम दिन निकाले वहाँ पे cricket के लिए।
तभी हम लोग पैसे से कम गिर गए उनको डोनेशन भरने के हमारे पास नहीं रहते थे। आप कुछ कर नहीं सकते थे ना, एक बार भरते दूसरे बार कहाँ से लाने।
आफ्टर कॉलेज मुझे एक ग्रामीण cricket एसोसिएशन में मेरा सिलेक्शन हो गया, उनका भी कैंप था ऑल इंडिया ग्रामीण cricket एसोसिएशन में। तो वहाँ पे सिलेक्ट होने के बाद मैंने 1-2 मैचेस खेलने के बाद वहाँ पे अच्छे सा परफॉर्मेंस हुआ, दोनों मैच में मैन ऑफ the match. उस बेस पे मुझे सीधा महाराष्ट्र टीम का कैप्टन बना दिया ग्रामीण cricket एसोसिएशन। मतलब मेरा शॉप है एक्चुअली, मैं यहाँ पे एक बिफोर 5 इयर्स हो गए मैं यहाँ पे आ गया हूँ। और रेडीमेड गारमेंट्स में जैसे मेरा फील्ड अलग है, लेकिन एक मजबूरी की वजह से मुझे वो लेवल तक मतलब वो फील्ड में जाना पड़ा। जैसे घर वाले मुझे अपोज ना करें इसलिए मैं वो बिज़नेस में इन्वॉल्व हो गया। तो वहाँ पे 5 इयर्स मैंने कर दिया, लेकिन वहाँ पे कुछ लाइफ लगी नहीं मुझे। सुनील गावस्कर ये लोग सब बीड़ में आए हुए थे, तो उन्होंने एक्चुअली वहाँ पे कैंप लिया था। तो कैंप में एक्चुअली मेरा वहाँ पे सिलेक्शन हुआ था। उन्होंने फॉर्म भरने के लिए मुझे आफ्टर 8 डेज बुलाया था। तो ऑलमोस्ट फॉर्म भर दिया था, खाली साइन करने का बाकी था उस फॉर्म पे। तो एक्चुअली हमारे कपड़े का बिजनेस होने की वजह से एक्चुअली एक शादी का जो बस्ता बोलते हैं वो चीज़ के लिए बहुत सारे लोग आए हुए थे। और मैं आधे रास्ते तक पहुंचा था तो उन्होंने फिर फ़ोन करके बोल दिया कि अरे वो एक्चुअली मेरे जैसे कि किसी के एक रास पे रहता है कस्टमर कोई, तो मेरे रास का कस्टमर था और अच्छा खासा कस्टमर था, तो उसको ड्रॉप करना नहीं चाहते थे मेरे फैमिली वाले। तो उस वजह से उन्होंने मुझे जिस कंडीशन में वहाँ से जहाँ भी होगा वहाँ से रिटर्न आ जाओ बोल के बोल दिया। तो एक कुछ अलग लैंग्वेज की वजह से मुझे निकल के आना पड़ा, क्योंकि मुझे मेरे लाइफ से ज़्यादा मेरे पेरेंट्स मैटर करते थे। तो वो हिसाब से मैं वहाँ से रिटर्न आ गया और उस टाइम मेरा वो चांस निकल गया।
मैं बोला आपको खेलना है या बिजनेस मेन है, आपको खेलना है तो उधर ही जाओ, मेरे पास रिटर्न नहीं आना।
एक जो फैमिली मेम्बर्स का जो मेन मेंबर होता है उनका सपोर्ट बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो उस टाइम वो चीज़ मुझे मिली नहीं, लेकिन अभी उनको वो चीज़ का वैल्यू समझा है तो अभी वो चीज़ के लिए मुझे वो 100 मतलब सपोर्ट करते हैं। अभी जैसे मेरे
जो मैचेस वगैरह देखते हैं, हर लोग अभी बिजनेस से ज़्यादा उस पर वो दे रहे हैं, इसलिए मुझे लग रहा कि उसकी उम्मीद है वो जा पाता है और आगे का ये है, वो जैसा खेले वो हिसाब से चलेगा, तो मेरा उसमें कोई उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं पीछे देख लूँगा।
बोला गया कि लड़का cricket खेलता है, cricket हॉबी है उसकी, हमारे रिलेशन में ही है। तो अच्छा लगा सुनकर कि क्रिकेटर हस्बैंड मिलेंगे। फिर एंगेजमेंट हो गई, शादी हो गई। शादी के बाद भी ये नांदेड़ गए, MP भी गए थे खेलने। हर जगह पे जाने के बाद मैन ऑफ the match लेकर ही आते थे। तो प्राउड फील करती थी कि मुझे ऐसे हस्बैंड मिले। और उम्मीद करती हो मतलब वो उन्होंने जो ड्रीम देखा है वो पूरा हो। जब फर्स्ट टाइम मैंने उनको टीवी पे देखा, बहुत मतलब बहुत अच्छा लगा मुझे कि मेरे पति मतलब इस लेवल तक जा सकते हैं। बहुत प्राउड फील करती हूँ मुझे ऐसे हस्बैंड मिले। और उनका नेचर भी मतलब हस्बैंड के हिसाब से बहुत केयरिंग और लविंग है वो, बहुत ज़्यादा सपोर्टिंग भी है।
एक वाइफ होती है, तो वैसे मैं cricket को मेरी वाइफ समझता था मैं, जैसे बिफोर मैरिज। और आज मैं फर्स्ट पर्पज़ मैं cricket के लिए देता हूँ। जैसे कि अभी मेरे आफ्टर मैरिज में अभी तक मतलब कहीं जाना हो एक घूमने के लिए हो, तो मैं cricket की वजह से जा नहीं पाया, क्योंकि जिस टाइम मुझे मिलता था उस टाइम मेरे मैचेस रहते थे, कुछ टूर्नामेंट्स रहते थे, तो उस वजह से मैं उसके लिए टाइम देता था। तो फैमिली में थोड़ा सा नोक झोंक होती रहती है उस चीज़ से, क्योंकि सबको एक्सपेक्टेशन रहते हैं। एक cricket है, उसकी वजह से मैं दे नहीं पाया उनको टाइम। और अगर ये चीज़ से अगर मेरे tpl से अगर कुछ लेवल तक पहुंच गया तो जो उनकी सोच है उससे कुछ ज़्यादा देने की मैं कोशिश कर सकता हूँ।
दो बार ऐसे ही हो गया था मेरे उधर, मतलब रिलेशन में शादी थी, दो बार मेरे कजिन ब्रदर की शादी थी, तब इनका इधर cricket था, तब नहीं आ पाए। नई नई शादी हो गई थी तो सब आते दामाद लोग और ये मैं अकेली थी वहाँ पे, तो मुझे थोड़ा बुरा लगा था उस चीज़ का कि बोला भी मैंने कि सबके हस्बैंड आए थे, सब दामाद और आप ही अकेले नहीं थे। लेकिन <laughs> अब क्या कर सकते हैं, cricket भी ज़रूरी है।
अगर कोई चीज़ से डिप्रेशन में हो तो ऑन अब जब ग्राउंड पे पहुंचते हो, ग्राउंड में उतरते हो, तो उस टाइम पूरा भूल जाते हैं, पूरी दुनिया एक साइड में होती है और गेम में फोकस हो गया तो पूरा माइंड फ्रेश हो जाता है। उसमें जो एक डिप्रेशन होता है वो निकल जाता है, एक प्रेशर होता है वो निकल जाता है, इवन जो टेंशन होता है वो भी निकल जाता है। cricket की वजह से बहुत चीज़ें मेंटेन होती है मेरे हिसाब से, जो कि मैं उसमें से देखता हूँ। तो मेरे लिए cricket बहुत ज़्यादा मैटर करता
आज मुझे पता चला कि क्या है cricket, किस लेवल तक जा सकते हैं। अब मुझे लगता है कि मैं रॉन्ग हूँ। इनका एक करियर, इनकी लाइफ cricket ही, वाइफ भी और cricket दो वो बोलते पहले से बोलते थे दो वाइफ है मेरी, cricket एक और तू।
है। जैसे कि मैं मेरे लिए वो लकी समझता हूँ मैं, क्योंकि जैसे जिस टाइम से उसका जन्म हुआ है उस टाइम से मैं मतलब एक लेवल आगे पहुँच चुका हूँ। मतलब जिस लेवल से था मैं उस लेवल से कुछ आगे पहुँचा हूँ। मतलब जैसे बोलते हैं कि एक लक्ष्मी बोल के मेरे घर में आई है। मेरा फ्यूचर उसमें देखता हूँ, जो कि मेरा एक पैशन है कि मैं एक लेवल तक पहुँचूँ, cricket खेलूँ इंटरनेशनल लेवल तक, क्योंकि मेरा एक्सपेक्टेशन है जितना टाइम मैंने cricket के लिए स्पेंड किया है, तो अगर कुछ हुआ नहीं उसमें से, अगर भी मेरा रास्ता नहीं निकला तो मेरा फ्यूचर मैं उसमें देखता हूँ कि फ्यूचर में उसको मैं जो लेवल देखता हूँ लेवल पे उसको पहुँचाने के लिए मतलब मेरी सोच है। अभी tpl नाम मैंने सुना नहीं था। मेरा एक फ्रेंड है, औरंगाबाद रहता है, जैसे वो ग्रामीण में खेलता है। एक्चुअली उसने पेपर में ऐड देखने के बाद वो बोला पूना में ऐसे ऐसे कैंप है, तो तूने फॉर्म भरा है नहीं भरा है? मैं बोला मुझे तो कुछ पता नहीं। तो सेकंड डे वो एक्चुअली आया हुआ था, उसने मेरा फॉर्म भर दिया वहाँ पे। फिर वहाँ पे हमें चांस मिला। तो चांस मिलने के बाद जैसे कि वहाँ पे कोई एक ट्रायल बेस पे हमें गेंदबाजी करने लगाते हैं, तो मैंने 10 गेंद में 7 विकेट्स निकाले, जैसे कि 4 LB में और 3 बोल्ट्स, ऐसे करके 7 विकेट मिले थे। तो उस बेस पे उन्होंने मेरा नाम वगैरह लिख के लिया। फिर उनका हमें मैसेज वगैरह आ गया कि आप TPL के टीम के लिए आप सिलेक्ट हो गए, आप इसी टीम से बिलोंग करते हो, अब उस टीम से आपको खेलना पड़ेगा।
सेलेक्ट होके घर आ रहा है तो उसकी खुशी क्या मानो, ऐसा मुझे वो घर नहीं पहुंचता जब तक मैंने मिठाई वगैरह या बांट दी है। अभी होना नहीं होना वो आगे की बात, मगर उस टाइम ही लगा कि मेरा बेटा आज कुछ ना हो तो आज यह लेवल तक पहुंचा है।
हम लोगों का ऐसा लग रहा है, वो मुझे तो पहले से ऐसे कि बच्चे टीवी में ही दिखने चाहिए, ऐसा मेरा खुद का ही है। एक बार देखा तो भी मैं सुबह से भी टीवी पे आने वाला है, टीवी पे आने वाला है। वो तो ऐसे भी जो खेलते हैं मैच, उनका कैसा लगता है टीवी पे देखने के बाद अपने को भी लगता है अपना बच्चा भी ऐसा दिखेगा। तो वो सुबह से वो दिखने से पहले अपने को दिमाग में आता है कि बच्चा अपना भी ऐसा खेलेगा, ऐसे लगता है। दूसरा।
वो फाइनली मैं TPL तक पहुंच गया।
तो ये थी कहानी Rakesh Chajed की, जिन्होंने हमेशा अपने से पहले दूसरों की मदद करने में विश्वास रखा। ऐसी ही कई इंस्पायरिंग कहानियाँ हम आपके लिए लेकर आएंगे। उसके लिए देखते रहिए TPL only on True Sports. sapne sach hote hain।